Are you? Ji Shiva, very good evening. Reena, good evening. Abhishek, good evening बच्चों। तो मुझे बताएंगे क्या आप मेरी आवाज को सुन पा रहे हैं? जी बच्चों। जी बच्चों, कैन यू सी मी? जी अभिषेक, गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग एवरीवन। तो सब लोग देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, आवाज आ रही है आपको? एम आई ऑडिबल? जी बच्चों, तो अब audio and video both are correct, तो हम अपने वर्क की तरफ बढ़ते हैं बच्चों और बात करते हैं आज के टॉपिक की। Again we were working on WILLIAM WORTHSWORTH, तो यहीं से बच्चों अपनी स्टार्टिंग करते हैं। होप कि आपने आज वर्क किया है बढ़िया से और आज फिर से आप बहुत अच्छा, अ, लाइक, अ, अपनी परफॉर्मेंस दिखाएंगे। So basically these are the practice questions on WILLIAM WORDSWORTH and his work, and basi-, uh, today I'm going to, uh, enhance and, uh, going to describe some questions. So theory we would be doing with the questions. तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं आपके लिए, हम इनके बच्चों शुरुआत करते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है this one. Coleridge was the first to criticize Wordsworth theory of poetic diction in, है ना। तो बच्चों हम क्वेश्चन करते हैं कि वो पोएटिक डिक्शन में किसको, <clears throat> कौन से पर्टिकुलर वर्क को लाइक क्या कर रहा था, क्रिटिसाइज कर रहा था। तो बताइए, Coleridge and Wordsworth if we talk about, दोनों की जोड़ी ने जम के एक वर्क लिखा था 1798 में जिसका नाम था लिरिकल बैलेड्स, और यही वो वर्क था which had made the event of advent of the romanticism, right बच्चों। लेकिन क्या हुआ कि आगे दोनों बाइफर्केट हो गए, अलग-अलग हो गए, डिवीजन हो गया दोनों में। तो Coleridge was the first to criticise Wordsworth theory of poetic diction. तो बच्चों जरा मुझे बताइए यहाँ पे पोएटिक डिक्शन का क्या मीन्स है नंबर वन, और वर्ड्सवर्थ की थ्योरी को क्रिटिसाइज क्यों किया उन्होंने, what was the reason behind? हाँ जी बच्चों, सब बच्चे बताएंगे।
आंसर करेंगे जी रजनी वन का ए आपने बताया, ओके दैट्स ग्रेट। बाकी बच्चे बताएं जी Nandini very good, Reena, Rajni, Sanyogita very good, Abhishek ji, Aarti बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है शिवा, बिल्कुल सही बात है बच्चों। आंसर आपका ए है, यानी अगर हम यहाँ पे आंसर देखें तो ये क्या जाएगा आपका ए, बायोग्राफिया लिटरेरिया। अब थोड़ी सी बात यहाँ पे करते हैं, ऐसा क्या था कॉलरिज के साथ में कि he had been the first to criticise, जबकि वो तो सबसे क्लोज था किनके, वर्ड्सवर्थ के, और इनके क्लोज होने की वजह से दोनों ने मिलकर क्या बनाया था, लिरिकल बैलेड्स को। तो बेसिकली मैं आपको बताता हूं कि कॉलरिज का कहना था, कॉलरिज का कहना था बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कॉलरिज का कहना था टू मेक, इनका कहना था कि I just want to make, क्या बनाना चाहते थे बेसिकली ये, अनफेमिलियर। देखो ध्यान से वर्ड पढ़ना आप, अनफेमिलियर अब फेमिलियर, बात समझ में आ रही है आपको, अनफेमिलियर टू फेमिलियर। जबकि वर्ड्सवर्थ की थ्योरी क्या थी बच्चों, वर्ड्सवर्थ की थ्योरी थी कि I want to make the familiar, मुझे फेमिलियर को क्या बनाना है, अनफेमिलियर बनाना है, अनफेमिलियर। ओके, इसको थोड़ा सा हम ठीक कर लेते हैं, अनफेमिलियर। ये आपको लाइन ये बहुत अच्छे से नहीं लिखा है, बट ये आपको पकड़नी है। देखो पहली बात का क्या मीन्स है, अनफेमिलियर को फेमिलियर बनाने का मीन्स क्या गया। बेसिकली कोलरिज की थ्योरी ये थी कि I just want to make, ji Hina I am fine thank you, Gaurav. बच्चों कोलरिज का कहना ये था कि कॉमन लैंग्वेज ना हो लोगों की, बल्कि कैसी हो, मतलब हम जो लिटरेचर में यूज कर रहे हैं वो बड़ी भयंकर लैंग्वेज हो। भयंकर होने का मीन है मिस्टिक हो, वो मिस्टिक हो, वो कैसी हो, सुपरनेचुरल से भरी हो। यानी कि इनका मतलब था कि अनफेमिलियर चीजों को जिनको लोग नहीं जानते थे, हमें उन्हें क्या कराना है, फेमिलियर कराना है। जैसे आप देखते हैं अगर आप rime of the ancient mariner की बात करें, वहां so many things and events are there कि जिनसे लोग परिचित भी नहीं थे, तो वो अनफेमिलियर थे। तो इस अनफेमिलियर को क्या बना दिया उसने, फेमिलियर। तो लाइन क्या जुड़ती है कि to make the unfamiliar familiar one. ये किसका, अ, कोट था, कॉलरिज का। कॉलरिज ने इसी पे वर्क किया। मतलब जिन वगैरह देखेंगे, if you see the jinn, if you see the witches etcetera, वो अनफेमिलियर थी, इनको फेमिलियर बना दिया। जबकि वर्ड्सवर्थ का कहना यह था कि फेमिलियर चीजें, जो सिंपल चीजें हैं लाइफ की, उनको इस, इस तरह से प्रेजेंट करना कॉमन लैंग्वेज में कि वो अनफेमिलियर सा लगे। यानी कि वही छोटी सी बारिश जो होती थी, उस बारिश को उन्होंने इतना रोमांटिक बना दिया कि लोग उसको देख के पढ़ने लगे, उसे देख के खुश होने लगे। वही टिंटर्न एबे था, हम बात करें तो वही सॉलिटरी रिपर, आप देखते हैं ना सॉलिटरी रिपर में, सॉलिटरी रिपर में क्या है कि रिपर बेसिकली फसल को काटने वाली एक लड़की है वहां पे स्कॉटिश, वो उस फसल को काटते हुए गाना गाती है, उसी को इन्होंने, उन्होंने इतना बढ़िया प्रेजेंट किया कि everybody was fine and happy with that.
लेकिन इस थ्योरी को कॉलरिज ने कहां पे लिया बच्चों? इस थ्योरी को कॉलरिज ने कहां पे क्रिटिसाइज किया है? कॉलरिज ने क्रिटिसाइज his work Biographia Literaria. ये क्रिटिकल वर्क है, क्रिटिसिज्म है। अगर हम देखेंगे तो ये बच्चों क्रिटिसिज्म है किसका? वर्ड्सवर्थ का। अभी देखो पोएटिक डिक्शन के लिए क्यों किया, मैं आपको बता दूं पोएटिक डिक्शन का मीन्स बच्चों ये होता है कि कोई भी पोएट ऐसे वर्ड्स यूज करता है, ऐसी लैंग्वेज यूज करता है, ऐसे टर्म्स यूज करता है which are difficult for a layman. भाई ऑडियंस क्या है? लेमैन है, हम और आप हैं, हम पढ़ेंगे उसको तो क्या हर चीज समझ में आ जाएगी हमारे? जी नहीं। इसलिए हर राइटर क्या करता था, एक पोएटिक डिक्शन लिखता था जिसमें उन वर्ड्स का मीनिंग एटसेट्रा, इसी को हम कहते हैं पोएटिक डिक्शन। मतलब किस वर्ड का क्या मीनिंग है, इसका क्या मीन्स है, इस टर्म का क्या मतलब है, यहाँ पे अगर ये पर्टिकुलर सिंटेक्स यूज किया है इसका मीन्स क्या है, ये पोएटिक डिक्शन बच्चों होता था। तो इसी को इन्होंने क्रिटिसाइज किया है कॉलरिज ने, किसके? वर्ड्सवर्थ के, किस वर्क में? बायोग्राफिया लिटरेरिया। तो देखो कितने सारे क्वेश्चंस यहां से बन गए। कॉलरिज फर्स्ट क्रिटिसाइजर थे वर्ड्सवर्थ की थ्योरी के, वो भी किस पे? बेसिकली पोएटिक डिक्शन पे, और किस वर्क में? बायोग्राफिया लिटरेरिया। राइट बच्चों, अगले पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब देखो कितनी सारी एक्सप्लेनेशन उसमें बन रही है, ये सारी एक्सप्लेनेशन आपको जाननी है। गेटिंग एवरीवन? तो बच्चों दूसरा क्वेश्चन आपका देखेंगे, Wordsworth settled down with his sister Dorothy and Coleridge at Alfoxden, uh, Foxden, but for the last 50 years of his life, है ना, लिव्ड फर्स्ट एट डव कॉटेज। देखो मैंने आपको चारों बताए थे कि first time he had been at the Dove Cottage, then Grasmere and finally at, तो बच्चों फाइनली वो कहां पे थे बताएंगे आप, रिडेल माउंट या फिर एल्फॉक्सडेन अगेन या रोजमेयर या फिर नन ऑफ दीज। तो आंसर क्या बनेगा? जी किरण गुड इवनिंग, शिवा ने ए आंसर दिया है, ओके फाइन। बाकी बच्चे बताएं क्या आंसर होगा बच्चों आपका। रीना ने भी ए कहा है, रजनी ने ए कहा है, वेरी गुड। और बच्चे बताएं, फैंटास्टिक आंसर आ रहे हैं जी बच्चों, बहुत अच्छे आरती, गुड रीना। तो इसका बिल्कुल सही है बच्चों रिडाल माउंट। अगर आप देखेंगे इनका लास्ट टर्म यहीं पे था और लास्ट के टाइम में रिडाल माउंट में ही रहते हैं, करेक्ट बात है कि नहीं? तो ये आपको किस तरह से याद करने हैं, एक सीक्वेंस में याद करने हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, what is the subtitle of prelude. तो प्रील्यूड का सबटाइटल बच्चों क्या था इनमें से? The growth of poet's brain, क्या पोएट के ब्रेन का यहाँ पे ग्रोथ था, या ग्रोथ ऑफ पोएट्स इंटेलेक्ट, या ग्रोथ ऑफ पोएट्स इंटेलेक्ट? ये थर्ड वन जो है सी हम देखेंगे तो बच्चों इसका आंसर बताएंगे आप सीधे, यही, आ, यहाँ पे देखेंगे हम बी और सी एक जैसे हो गए हैं, but what should be the answer. बिल्कुल ठीक है संयोगिता, रजनी, शिव, गाग्यन, बिल्कुल ठीक है, आरती, रीना, वेरी गुड। तो बच्चों यहां पे क्या आंसर बनेगा, सबटाइटल प्रील्यूड का बच्चों क्या है, टेल मी, आप हमें बताएंगे।
What should be the title of this particular work? हाँ जी रजनी बिल्कुल सही है, वेरी गुड। रीना, रीना रजनी बहुत अच्छे, करेक्ट बात है। अगर हम बच्चों इसको देखें तो इसका आंसर क्या बनेगा हमारा? आंसर होगा the growth of poets mind. और देखो माइंड का मीन्स यहाँ पे ब्रेन से है, लेकिन ब्रेन क्योंकि वर्ड वहां पे नहीं है तो हम इसे नहीं मानेंगे। आंसर क्या बनाएंगे? डी। तो इसका आंसर बनेगा the growth of poets intellect हटा देंगे, यहाँ पे लिखेंगे बच्चों माइंड। तो ये उसका आंसर है। तो सबटाइटल ऑफ द प्रिल्यूड जो कि सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है किसका? वर्ड्सवर्थ का। जी good evening Kiran, very good evening. Most important, हाँ ये बात बिल्कुल सही है जी शिवा, पोएट्स माइंड। तो बच्चों आंसर मिल गया आपको थर्ड नंबर प्रिल्यूड का जो सब टाइटल है वो बच्चों ग्रोथ ऑफ पोएट्स माइंड है। अगला question, prelude is in, prelude कितने, अ, बुक्स में है? सब बच्चे बताएंगे, 14 बुक्स, 18 बुक्स, 20 बुक्स या फिर नन ऑफ दीज। अच्छा ठीक है शिवा, ऑल राइट। हाँ जी ठीक है संयोगिता, वेरी गुड। हाँ title was given by Dorothy, बिल्कुल सही है रजनी, इट्स गुड। शिवा ने ए आंसर दिया 14 बुक्स, बिल्कुल सही आंसर बन गया आपका। जी रीना, हाँ जी बच्चों बिल्कुल सही है। जरा ध्यान से देखें, <clears throat> एक्चुअली बेसिकली क्या कहानी थी कि he wanted to write the Recluse. देखो ध्यान से, वो रेक्लूज लिखना चाहते थे बच्चों, क्या लिखना चाहते थे? रेक्लूज। अब ये रेक्लूज सबसे बड़ा वर्क था। अब इसको दो टाइटल, दो बुक्स में इन्होंने तोड़ा। नंबर 1 थी प्रिल्यूड, द प्रिल्यूड, और बच्चों दूसरी थी एक्सकर्शन। बोलो आपको याद है कि नहीं, एक्सकर्शन। प्रिल्यूड में टोटल बुक्स थी 14, 14 बुक्स, जबकि एक्सकर्शन में थी टोटल 9 बुक्स, है ना। एक्सकर्शन उन्होंने कब पब्लिश कर दी थी? 1824 में, हाँ सॉरी 1814 में, 1814 में, 1814। और प्रिल्यूड उनके मरने के बाद पोस्टुमसली 1850 में। करेक्ट बात है कि नहीं? जबकि ये रेक्लूज को कि कभी पूरी नहीं हो पाई तो ये कभी भी पब्लिश हुई ही नहीं। तो सब बच्चे ध्यान से देखेंगे कि रेक्लूज के अंडर में इन्होंने लिखा था प्रिल्यूड एक्सकर्शन। अगर कहीं ये काम कंप्लीट हो जाता तो बच्चों it, it would have overcome the Paradise Lost, है ना। पैराडाइज लॉस्ट में लगभग कितनी लाइंस हैं? इलेवन, टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड लाइंस, जबकि इसमें 3 गुना हो गई होती, है ना। ये ग्यारह ग्यारह हजार के 3 होती है तो लगभग 33,000 यानी कि 33,000 लाइंस यहाँ पे क्रॉस हो जाती। तो ये सबसे बड़ा वर्क हो जाता, ग्रेट वर्क हो जाता, लेकिन ऐसा क्योंकि पॉसिबल नहीं हो पाया, क्योंकि ये वर्क कभी भी कंप्लीट नहीं हो पाया। ठीक है बच्चों, हाँ बिल्कुल ठीक है रजनी, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं तो बच्चों इसका आंसर क्या बनेगा हमारा? आंसर बनेगा ए, 14 बुक्स। अगला question, what is the complete title of the poem Intimation, है ना। आप सुनते हैं इंटीमेशन ऑफ द इमॉर्टैलिटी, तो उसका कंप्लीट टाइटल बच्चों हम देखें तो क्या बनेगा हमारा? Whether it is ode intimations of the immortality from recollection of childhood, या ode on intimation 1806 to eighteen, uh, zero six, zero three to zero six, और to intimation from recollection of the youth, या फिर नन ऑफ दीज। तो क्या आंसर दिया है बच्चों ने? आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर सब बच्चे बताएंगे। शिवा ए आंसर कह रहे हैं, ओके ठीक है। ओड यहां पे intimation of immortality from recollection of childhood, okay ठीक है। बाकी बच्चे बताएं।
रजनी ने बी आंसर दिया है, ode on intimation. Okay, Reena A, Shiva, Shiv A, Heena A, बिल्कुल सही है बच्चों जी। संयोगिता बिल्कुल आंसर ए जाएगा। इसका आंसर अगर हम देखें बच्चों पोएट इंटीमेशन का, तो ये आंसर ए है आपका। कंप्लीट नेम क्या है इसका? Ode intimation of immortality from recollection of childhood, 1806 to eighteen zero, uh, 1803 to 1806। So this is the complete answer of this. बिल्कुल ठीक है रजनी, ऑल राइट आरती। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which poem Wordsworth calls a child best philosopher, mighty prophet and seer blast blessed? तो बच्चों आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का कि किस पर्टिकुलर पोएम में वर्ड्सवर्थ एक चाइल्ड को क्या टाइटल देते हैं, क्या नाम देते हैं? Best philosopher, mighty prophet, seer blessed. Shiva ने बी आंसर दिया, इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी। ओके ठीक है, बाकी बच्चे बताएं। ठीक है रीना, 6 का बी जाएगा। ऑलराइट बच्चों, बाकी बच्चे बताते रहें। ये सही आंसर जा रहे हैं आपके, 6 का बी आरती, एग्जैक्टली। रीना, शिया, शिवा, रजनी, आरती, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी। तो पूछा भी गया है कि वो एक बच्चे को क्या कहते हैं, वो एक बच्चे को कहते हैं इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी में कि वो क्या है, एक बेस्ट फिलोसफर है, माइटी प्रॉफिट है और क्या है, सीयर ब्लेस्ड है। राइट बच्चों, तो देखो कितने सारे टाइटल उन्होंने बनाए हैं। जी किरण बिल्कुल ठीक है, संयोगिता। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। The complete title of the poem Tintern Abbey is composed a few miles above Tintern Abbey on rev-, revising the banks of the Wye during a tour, July 13, 1798. Correct बच्चों? तो आप मुझे बताइए, Wordsworth revisited the place in 1798. When did he re-, revisited, uh, when he visited Tintern Abbey first? तो दूसरी बार वो जाते हैं 1798 में, तो फर्स्ट टाइम कब जाते हैं? 1793, 94, 95 या नन ऑफ दीज? हाँ जी बच्चों, ए आंसर आपने कहा है 1793, ठीक है। शिव आपने भी ए कहा है, ऑल राइट। रजनी 93, ठीक है। तो सभी बच्चों ने करेक्ट आंसर दे दिया, बिल्कुल सही है बच्चों। इसका आंसर क्या जाएगा आपका? ए जाएगा, 1793। तो आंसर हमारा क्या बना है यहाँ पे? 1793। तो ये फर्स्ट विजिट थी उनकी, और सेकंड विजिट बच्चों कब जाती है? 1798 में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आप आते हैं। I wandered lonely as a cloud, whose line is this? ये किसकी लाइन है? और आप मुझे ये भी बताएंगे साथ में कि किस पर्टिकुलर वर्क में आती है। जी बिल-, आ, ठीक है, ठीक है शिव, आपने 93, 98, 941, हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डी आंसर वर्ड्सवर्थ, एग्जैक्टली बिल्कुल सही है शिवा, बिल्कुल ठीक है शिव, रजनी करेक्ट बात है। तो I wandered lonely as a cloud, और ये बच्चों कहां पे आती है? ये लाइन अपीयर होती है आपकी डेफोडिल्स में। कहां पे होती है? डेफोडिल्स में। राइट बात है कि नहीं?
हाँ जी, अब देखो डैफोडिल्स एक पोएम है बाय WILLIAM WORTHSWORTH, लेकिन बच्चों जरा मुझे बताइए टू डैफोडिल्स किसने लिखी? टू डैफोडिल्स, अगर हम इसी के पहले टू लगा दें तो ये किसने लिखी है? देखते हैं कौन बच्चा आप में से बताता है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। Earlier you had seen this question. तो बच्चों ये पोएम किसने लिखी है? Two daffodils. PB Shelley, no idea. Shiv, PB Shelley ने तो नहीं लिखी है। बताइए ये बच्चों किसने लिखी है? टेनिशन, रजनी ने कहा है, ओके। बाकी और बच्चे बताएं कि who had written two daffodils. ठीक है, हाँ बिल्कुल Nandini, exact, it is Robert Herrick. जी किरण बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों टू डैफोडिल्स जो लिखी है वो किसने लिखी है यहाँ पे? रॉबर्ट हैरिक ने, रॉबर्ट हैरिक। लेकिन बड़ी बात यह कि बच्चों आपने इस क्वेश्चन को ऑलरेडी देखा हुआ है, फिर कैसे भूल गए? ये रॉबर्ट हैरिक ने लिखी है, है ना, इसको भूलना नहीं है। Question number next, 10,000 saw I at a glance, what did Wordsworth see at the glance? वो एक ग्लांस में क्या देखते हैं? तो एक नजर में क्या देखते हैं यहाँ पे? अच्छा, vocab में सेंटेंस भी बताया करो। अच्छा शिव, ठीक है शिव, मैं कोशिश करता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको बनाते हैं। हाँ जी बच्चों, रजनी ने कहा है ठीक है, ओके सी डैफोडिल्स बिल्कुल ठीक है। हाँ जी वो बिल्कुल सही है बच्चों, ये 10,000 सो आई WILLIAM WORTHSWORTH की डैफोडिल्स है। और बच्चों इस लाइन में बेसिकली हम देखते हैं क्या मिलता है हमें, हाइपरबोल। यहाँ पे अगर फिगर ऑफ स्पीच पूछे तो कौन सा बनेगा हमारा, हाइपरबोल। और ये जो पीछे वाली लाइन है बच्चों, I wander lonely as a cloud, इसमें आपका सिमिली आता है। क्या सब बच्चे इस बात को जानते हैं? I know कि आप इसको बढ़िया से जानते हैं। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। Proteus is Greek sea god who can assume different shapes, the other Greek sea is Triton, है ना, Triton who rises with his conch which he blows in order to calm the waves. Where do these lines, uh, two gods appear in Wordsworth? Wordsworth के किस वर्क में आते हैं दोनों? तो सब बच्चे आंसर करेंगे, वेरी गुड आंसर है। ये आपने बच्चों पहले भी देखा है, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो तब तो आपको आंसर देना ही देना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही शिव, शिवा बिल्कुल सही, आरती करेक्ट बात है। ए क्लास ट्रांसफॉर्मेशन की, ओके हिना, रजनी ए बिल्कुल सही है बच्चों। The world is too much with us, answer बनेगा हमारा ए। तो अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो बच्चों हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर वुड बी ए।
करेक्ट बात है, तो आंसर वुड बी ए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Wordsworth had no marked style of his own. अब देखो कितनी बड़ी बात यहां पे कही है, Wordsworth had no marked style of his own. When he seeks to have a style he falls into ponder, ponderosity and pomposity. ये किसका कहना है, आर्नोल्ड का, लॉन्ग का, रिकेट का या नन ऑफ दीज? तो बच्चों बताइए, मतलब पोंड्रोसिटी का मीन्स है दिखावटी, पोम्पोसिटी मतलब उसको, अ, झुटमुट का शो करना, शो करना, दिखाना, उसको बनाना। तो ये किसने कहा है? हाँ जी, शिवा ने ए आंसर दिया है 11 का। ओके ए, रजनी ने बिल्कुल ठीक है, ऑल राइट, ठीक है नीरज, वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, it is Arnold. Arnold criticise him, एक तरह से वो क्रिटिसाइज करते हैं और क्या कहते हैं, Wordsworth had no marked style of his own, when he seeks to have a style he falls into ponderosity and pomposity. Done बच्चों, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। तो आंसर हमारा इसका क्या जाएगा, आंसर ए होगा, आर्नोल्ड। अगले क्वेश्चन को देखो, Wordsworth is ever spiritualizing the moods of nature and winning from the moral consolation. ये बच्चों कौन कहता है, लॉन्ग, कॉम्पटन रिकेट। ये कॉम्पटन रिकेट है, टी ओ एन है ना, Compton, C O M P T O N, Compton Rickett है ना। ये बुक भी आपने इनकी पढ़ी होगी, डब्ल्यू जे डब्ल्यू जे लॉन्ग आपने देखे, वो यही लॉन्ग है, तो रिकेट, सेंट्सबरी। तो क्या आंसर जाएगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर आपका क्या होगा जी बताइए। 12 का आंसर बच्चों आप क्या बनाएंगे? <clears throat> 12 का सी आंसर दिया है रजनी ने, Saintsbury. Okay okay, no no no, it's not Saintsbury Rajni, it's B, Compton Rickett. हाँ जी, ये बच्चों Wordsworth is ever spiritualising the mood, तो बच्चों इसका आंसर कॉम्पटन रिकेट जाएगा, तो बी आंसर बनेगा। अगर आप यहां पे देखेंगे तो आंसर बी बनेगा। यह क्या कहा इन्होंने, Wordsworth is ever spiritualising the moods of nature and winning from the moral consolation. अगले क्वेश्चन पे आते हैं सब बच्चे, बिल्कुल ठीक है। Who calls the immortality ode? Immortality ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, the high water mark of poetry. तो इनमें से कौन कहता है बच्चों, सैमसन, इमर्सन, वॉल्टर एलन या नन ऑफ दीज? बताइए। इमॉर्टलिटी ओड को high water mark of poetry किसने कहा है? सब बच्चों को आंसर करना है।
तो किसने आंसर दिया है बच्चों? क्वेश्चंस का पीडीएफ टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिए। हाँ ये बेटा महिमा पहुंच जाता है वहां पे, आप वहां से डाउनलोड इसे कर सकते हैं एवरीडे। इमर्शन, प्रीति बिल्कुल ठीक है, हाँ जी रजनी बिल्कुल ठीक है, बी आंसर है बच्चों। इमर्शन की लाइन है, यानी कि इमर्शन बेसिकली जो ओड है इनकी इमॉर्टेलिटी ओड, इसको क्या नाम देते हैं? The high water mark of poetry. और वाटर मार्क को आप जानते हैं, इसका मतलब है कि वो ग्रेट की कंडीशन में जाती है, राइट बच्चों। तो आंसर हमारा क्या बनता है? बी फॉर बॉम्बे, इमर्शन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, वर्ड्सवर्थ अटर्ड नथिंग बेस, ये बच्चों किसने कहा है? ध्यान से बताएंगे। अब देखो एक सबसे मजेदार बात देखेंगे, ये बात हम देखेंगे कि यहां पे 1843, 1843 से 1850 तक बताओ कौन सी सबसे बड़ी घटना हुई थी वर्ड्सवर्थ के बारे में? तो बच्चों वर्ड्सवर्थ के बारे में सबसे बड़ी घटना बनी थी कि he had been the poet laureate. वो क्या बने थे इस टाइम में? Poet laureate. अब पोएट लॉरिएट तो बन गए, किसको हटा के बने थे? रॉबर्ट साउदी को। इसके बाद क्या होता है कि आते हैं टेनिसन। जब इनकी डेथ हो जाती है तो टेनिसन बनते हैं। और बच्चों देखो टेनिसन कब से कब तक बनते हैं? 1850 से लेके 1850 से लेके 1892, लॉन्गेस्ट पीरियड था 42 साल, 42 इयर्स। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं सब बच्चे? forty, 42 इयर्स लॉन्ग तक कौन पोएट लॉरिएट रहता है? हम, <clears throat> हमारे टेनिसन। तो आप ऐसे बनाएंगे, सऊदी को हटा के बने हमारे वर्ड्सवर्थ 7 इयर्स के लिए, है ना। इन्होंने वैसे मना कर दिया था बट किंग ने इनको बोला कि प्लीज आप लिखो, and he was the first one. ऐसा हुआ कि इन्होंने बोला कि भाई मैं ओल्ड हो चुका हूं तो I am unable to perform my duty, क्योंकि पोएट लॉरिएट का मीन्स होता है कि वो रि-, अ, रॉयल जो फैमिली है उसकी हिस्ट्री को लिखेगा। तो इन्होंने कहा भाई मैं लिख नहीं पाऊंगा। तो किंग ने इनको बोला था कि नो प्रॉब्लम, आप कुछ मत लिखना, बस आप इस, अ, पदवी को ले लो, इस पोस्ट को ले लो। इन्होंने कहा था डन। तो he was the very first poet laureate who never wrote any history of the royal family, है ना। फिर इनके बाद कौन आते? टेनिसन। तो बच्चों ऊपर देखो मजेदार बात, ये आंसर था टेनिसन का ही लिखा हुआ। टेनिसन ने क्या किया? वर्ड्सवर्थ अटर्ड नथिंग बेस। अब नथिंग बेस का मीन्स क्या होता है? बेस क्या होता है बच्चों? मीन, मतलब कि बहुत, अ, बेकार सा, बहुत छोटा जो लिखा हो। तो इन्होंने कभी भी कुछ छोटा नहीं लिखा, ना इनका स्टाइल कभी बेस था, ना ही इनका डिक्शन बेस था, और ना ही बच्चों इनकी लैंग्वेज बेस थी। सब कुछ क्या था? बेहतर था। तो नथिंग बेस का मीन्स इसी से आता है, और ये किसने कहा है? टेनिसन ने, राइट बच्चों। आंसर हमारा क्या जाएगा? हाँ जी ठीक है, ठीक है शिवा, ऑल राइट बच्चों। आगे देखो, अब ये क्वेश्चन नंबर 15 आता है जो अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। Just for a handful of silver he left us just for a riband to stick in his coat. तो ये लाइन कहां पे अपीयर होती है? हू रोट, किसने लिखा है बच्चों इन लाइन को? प्रीति ने ए आंसर दिया है, ओके ठीक है जी। बच्चों देखो इसको बहुत बढ़िया से समझेंगे। पहला क्वेश्चन तो आपका ये बनता है, पहला क्वेश्चन ये बनता है कि ये आंसर इसका ए है, ब्राउनिंग, है ना? ठीक है, बिल्कुल, शिवा, शिव, दोनों बच्चे अच्छा आंसर कर रहे हैं, रजनी भी आंसर अच्छा कर रही है, सारे बच्चे अच्छा आंसर कर रहे हैं, शिवा पांडे बिल्कुल ठीक है, ब्राउनिंग। बच्चों ब्राउनिंग ने लिखा था, रॉबर्ट ब्राउनिंग ने किसमें, अपने वर्क में, द लॉस्ट लीडर। अब इसका कारण क्या था, देखो इसका कारण क्या था मैं आपको बताऊंगा। तीन इवेंट हुई यहां पे। पहली इवेंट थी कि इन्होंने, अ, ये जो क्या नाम है वर्ड्सवर्थ, वर्ड्सवर्थ ने एक पोस्ट ली थी जिसका नाम है पोस्ट का डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ स्टैम्प्स। सब बच्चों को पता है इस बात का, डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ स्टैम्प्स। ये क्या थी बेसिकली, एक पोस्ट थी, गवर्नमेंट पोस्ट। और दूसरी बात क्या थी, he had got a government pension, pension इनको मिली थी कितनी, 300 स्टर्लिंग पाउंड की, तो एक पेंशन इन्होंने ली थी, इस पोस्ट को लिया था। और तीसरी बात सबसे बड़ी है, ये पोएट लॉरिएट बने। ये बच्चों क्या बने, पोएट लॉरिएट। जबकि इनके पूरी लाइफ के जो प्रिंसिपल्स थे वो प्रिंसिपल्स क्या थे, वो प्रिंसिपल्स थे कि he was with the French revolution. ये किसके साथ में थे, फ्रेंच रेवोल्यूशन को, भाई उसी के लिए तो लिख रहे थे ये लगातार। और फ्रेंच रेवोल्यूशन का मीन्स है कि ये दो सेक्शन है ऊपर, पहला सेक्शन है अपर क्लास का, एरिस्टोक्रेटिक क्लास का, मतलब किंग है यहाँ पे, क्वीन है एटसेट्रा, विक्टोरिया की बात हम कर रहे हैं सीधे सीधे, और नीचे वाला क्या है, लोअर सेक्शन। तो एक बात तो कर रहे हैं लोअर सेक्शन की फ्रेंच रेवोल्यूशन में, इसको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन ये किसके फेवर में, फेवर इनको किसका मिल रहा है, किंग क्वीन का, क्वीन विक्टोरिया का। भाई ये तीनों चीजें देने का मतलब है कि क्वीन विक्टोरिया इनके साथ में है। He is, he is bowing down through his knee, उसने अपने घुटने किसके सामने टेक दिए, क्वीन के आगे। तो ब्राउनिंग इस बात से खफा है और वो कहते हैं लॉस्ट लीडर में कि just for a handful of silver, handful और सिल्वर का मीन्स भी यहां पे बच्चों पूछा जा सकता है। एक्चुअली सिल्वर का मीन्स है 30 पीसेस ऑफ सिल्वर। कितने pieces total, 30 pieces of silver, silver के 30 पीसेस यहां पे हैं। तो ही लेफ्ट अस, उसने हमें छोड़ दिया, का मतलब है डिस्ट्रीब्यूट ऑफ स्टैंप होके पेंशन के थ्रू और पोएट लॉरिएट बनके उन्होंने खूब पैसा लिया, और वो किससे लिया, गवर्नमेंट से। जी बिल्कुल वानी, I am fine thank you. ठीक है बच्चों, समझ में आई बात। तो ये लाइन एक तरह से वर्ड्सवर्थ को उन्होंने क्रिटिसाइज किया है कि तुम फ्रेंच रेवोल्यूशन वाले प्रिंसिपल से हटके, जिसको तुमने, जिससे तुमने लोगों को, अ, बनाया और अपने आइडियलिज्म को छोड़ दिया, और क्या जाके कर लिया आपने, घुटने किसके सामने टेक दिए, क्वीन के, या फिर एक तरह से हम कहें तो मोनार्की के सामने। राइट बच्चों, बढ़िया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Wordsworth is not always melodious, that he is seldom graceful and only occasionally inspired. ये बच्चों किसका कहना है, सैमसन का, कॉम्पटन रिकेट का, या William W J, William J Long का? तो किसने कहा WILLIAM WORTHSWORTH को कि हमेशा मेलोडियस नहीं है, वो कभी-कभी ग्रेसफुल भी हैं, ओकेजनली इंस्पायर्ड हैं? ए आंसर रजनी ने कहा, ओके ठीक है, किरण ए कह रही हैं, बाकी बच्चे बताएं क्या आंसर बनेगा बच्चों इसका? हाँ जी एग्जैक्टली बच्चों आंसर हमारा ए बनेगा।
तो आंसर हमारा क्या होगा यहाँ पे? विलियम यानी कि डब्ल्यू जे लॉन्ग। करेक्ट बच्चों? अच्छा ठीक है, वन इज ऑल राइट। तो आंसर हमारे बच्चों क्या बनेगा यहाँ पे? ये पर्टिकुलर लाइन किसके द्वारा दी गई है? डब्ल्यू जे लॉन्ग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, he is the greatest poet of nature that our literature has produced. मतलब कहा गया है कि वो ग्रेटेस्ट पोएट है नेचर के। अब ये देखो कि लॉन्ग ने ये रिमार्क किसके लिए किया है, बड़ा आसान आंसर है, आप कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। वर्ड्सवर्थ है, शैली है, आर्नोल्ड है या नन ऑफ दीज है बच्चों, क्या आंसर करेंगे आप? जी आंसर बनाइए। तो आंसर बच्चों जाएगा ए, वर्ड्सवर्थ, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही आंसर है सब बच्चों का। Question number next, where does Wordsworth compare himself to an aeolian harp? देखो बच्चों, अगर मैं एओलियन हार्प की बात करूं तो एओलियन हार्प बेसिकली होता है जैसे वीणा होती है ना, वीणा, वीणा टाइप का एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। उस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से ये अपनी कंपैरिजन करते हैं। तो वर्ड्सवर्थ कहां पे करते हैं? प्रील्यूड में, इन प्रील्यूड में, टिंटर्न एबे में या नन ऑफ दिस? बताइए बच्चों किस में करते हैं? अगर हम इसके आंसर्स देखें, तीन आंसर्स हमारे सामने हैं, इसमें से क्या जाएगा आंसर? बहुत इंपॉर्टेंट आंसर है बच्चों, क्वेश्चन है हमारा। रीना बिल्कुल ठीक है, मीनू, शिव बिल्कुल सही बात है, आरती करेक्ट, पिंकी बहुत अच्छे। तो आंसर बच्चों हमारा क्या बनेगा? ए, इन द प्रिल्यूड, क्योंकि क्वेश्चन, जो आंसर है प्रिल्यूड का नेम जो है वो द प्रिल्यूड है। ठीक है बच्चों, तो बिल्कुल सही आंसर आपका जा रहा है द प्रिल्यूड, ए आंसर बनेगा। तो आंसर बनेगा हमारा ए। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन बच्चों देखते हैं, where were the lyrical ballads appreciated more than in English? ये इंग्लैंड है बच्चों, यहाँ पे जो लिखा है E N G L A N D, L A N D, England, मतलब यूके से ज्यादा, इंग्लैंड से ज्यादा कहां पे लिरिकल बैलेड्स को अप्रिशिएट किया जाता है? तो बच्चों आंसर है अमेरिका। सब बच्चे जानते हैं इसको, हाँ अमेरिका, अमेरिका देखेंगे हम इसमें। अब इसका कारण क्या है भाई? लिरिकल बैलेड्स अगर आप देखेंगे तो किसको सपोर्ट कर रही है? फ्रेंच रेवोल्यूशन को। और बच्चों फ्रेंच रेवोल्यूशन किसके अगेंस्ट है? मोनार्कियल सिस्टम के। एम आई राइट और नॉट? ये किसके खिलाफ है? मोनार्कियल सिस्टम के। और मोनार्कियल सिस्टम के खिलाफ होने का मीन्स है लोगों के साथ में है। तो सीधी सी बात है, इन्हें इस मोनार्कियल सिस्टम को किसने बढ़ावा दिया है? इंग्लैंड ने। तो इंग्लैंड क्यों इसके साथ में आएगा? तो यहाँ पे अप्रिशिएट। लेकिन अमेरिका जो कि कब आजाद हुआ था, ध्यान से देखो, 1776 में, 1776 किसके अंडर में था? इंग्लैंड के। तो 76 में आजाद होने के बाद, इंडिपेंडेंट होने के बाद, सीधी सी बात है कि 1789 में होने वाली फ्रेंच रेवोल्यूशन को ये सपोर्ट करेगा या नहीं? 100% सपोर्ट करेगा। तो इसी वजह से इसने लिरिकल बैलेड्स को भी क्या किया था? सपोर्ट किया था और इसको लाइक किया था। राइट बच्चों? हाँ, अमेरिका में ये सर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बात कर रहे हैं शिव। तो वहां पे इसको ज्यादा सपोर्ट किया गया और ज्यादा ही लाइक किया गया लिरिकल बैलेड्स को। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों 20, who is absolutely without humour according to Long? तो डब्ल्यू जे लॉन्ग किसको कहते हैं कि वो विदाउट ह्यूमर है? शैली को, कीट्स को, साउदी को या वर्ड्सवर्थ को?
जी बच्चों आंसर करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर हम देखें तो W J Long without humour किसको कहते हैं? वर्ड्सवर्थ को। सही आंसर जा रहा है, बिल्कुल सही आंसर है शिव, प्रीति बहुत अच्छे। हाँ जी रजनी बिल्कुल ठीक है, 20 का डी। तो बच्चों यहाँ पे वर्ड्सवर्थ को वो कहते हैं क्या विदाउट ह्यूमर, यानी अगर हम ह्यूमर वाली कंडीशन देखें तो बच्चों ह्यूमर आपकी किसमें, शेक्सपियर में जबरदस्त है, जॉन ड्राइडन में जबरदस्त है, मिल्टन में जबरदस्त है, but we lack this in Wordsworth. Wordsworth में हम ह्यूमर को लैक करते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है जी। अच्छा देखो हमने 20 क्वेश्चन कर लिए बच्चों, समय थोड़ा सा हमारा लैक कर रहा है, एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं। Wordsworth gives you the bird and the flowers, the wind, the tree and the leaves, है ना, just as they are and in content to let them speak their own message. Who expressed this opinion about Wordsworth? तो वर्ड्सवर्थ के बारे में किसने अपना ओपिनियन ये दिया है? तो बच्चों क्या आंसर बनाएंगे आप इस क्वेश्चन का? रिकेट, सैमसन, सेंसबरी या फिर लॉन्ग? हाँ जी बहुत अच्छे आंसर करें सब बच्चे। आंसर सब बच्चों का बिल्कुल जरूरी है, आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं। यस एवरीवन, डी बिल्कुल सही है। रीना, रीना, हीना बहुत अच्छे, रजनी, शिव बहुत अच्छे, आरती वेरी गुड। तो बच्चों देखिए हम तो 21 का आंसर आपका डी जाएगा, ये लॉन्ग है हमारे डब्ल्यू जे लॉन्ग, तो अगेन हम देखें तो ये डब्ल्यू जे लॉन्ग आएंगे, ठीक है बच्चों, तो आंसर हमारा डब्ल्यू जे लॉन्ग बनेगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं 22, who according to Long has not only sight but insight. Long के अकॉर्डिंग सिर्फ साइट ही नहीं बल्कि इनसाइट भी, किसमें, वर्ड्सवर्थ में, शैली में, कीट्स में या नन ऑफ दिस। बच्चों क्या बनेगा आंसर आपका? तो अगर हम इसका आंसर देखेंगे तो हमारा बच्चों आंसर जाएगा वर्ड्सवर्थ। हाँ जी रजनी बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है शिव आपका, तो ये ए आंसर जाएगा वर्ड्सवर्थ। करेक्ट एवरीवन? जी बच्चों बिल्कुल ठीक है, तो आंसर हमारा बनेगा A Wordsworth. One more question, for his poem Immortality Ode Wordsworth is indebted to, ये क्या है यहाँ पे वर्ड्सवर्थ, तो वर्ड्सवर्थ बेसिकली किसको इंडेट, मतलब कहां से वो इंडेट करते हैं? वॉगन के रिट्रीट से, शैली के ओड टू वेस्ट विंड से या मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट से? सब बच्चे आंसर करेंगे। जी बिल्कुल ठीक है, ऑल राइट, ठीक है शिव, ऑल राइट, सब बच्चे बताएंगे, रीना, शिवा, संयोगिता, प्रीति, हीना। इमॉर्टेलिटी ओड वर्ड्सवर्थ किस कहां से मतलब एक तरह से बोरो करते हैं? सी आंसर मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट से। ओके आरती, बाकी बच्चे बताएं। बच्चों अगर हम यहाँ पे आंसर विमल कह रहे सी, ओके अगर हम बच्चों इसका आंसर देखें तो पैराडाइज लॉस्ट की कहानी अलग है, यह आंसर जाएगा वॉगन्स द रिट्रीट। तो वॉगन की रिट्रीट भी बेसिकली इसी तरह से जैसे इमॉर्टेलिटी ऑड है। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो आंसर बच्चों संयोगिता बिल्कुल ठीक है, ए आंसर बनेगा सब बच्चों का। जी अनिरुद्ध, जी शिवा बिल्कुल ठीक है। अब बच्चों ये दो क्वेश्चन और देखते हैं, 24, 24 को देखेंगे। Who suggest a return to natural and simple living as the only remedy for human wretchedness. तो ह्यूमन रेचनेस के ओनली रेमेडी बच्चों क्या है नेचुरल सिंपल लिविंग में जाने की, ये किसने सजेस्ट किया? Who suggested this? जी ठीक है रीना, ऑल राइट, प्रीति, शिवा, वर्ड्सवर्थ ने, बिल्कुल सही है अनिरुद्ध, करेक्ट बात है शिवा। अच्छा अच्छा ठीक है, ऑल राइट शिवा, शिव बिल्कुल ठीक है, संयोगिता बहुत अच्छे। तो आंसर बच्चों वर्ड्सवर्थ जाएगा। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का 25, द ओनली लव सोनेट ऑफ वर्ड्सवर्थ इज। वर्ड्सवर्थ ने जो ओनली सोनेट लिखी है बच्चों, लव सोनेट लिखी है, उसका नाम क्या है? डियर वाइफ, वैलेडिक्शन, ये वैलेडॉक्शन लिखा गया है, वाई आर्ट दाउ साइलेंट या नन ऑफ दीज। क्या आंसर बनेगा बच्चों हमारा? What should be the answer of 21? जी किरण बेटा आपका थोड़ा सा स्लो चल रहा है net I think, but it's all right, आप इसमें एफर्ट कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। तो बच्चों क्या जाना चाहिए बताइए मुझे आप। हाँ जी बिल्कुल सही है, ये आंसर बच्चों आपका बनेगा ए, वाई आर्ट दाउ साइलेंट। ये अकेला वर्क है जो क्या है उनका, वाई आर्ट दाउ साइलेंट, ये ओनली लव सोनेट है बच्चों उनकी, है ना, ओनली। बाकी सारी कैसी हैं? बाकी सारी पोएट्री पे, यानी, अ, सॉरी नेचर पे बेस्ड हैं। तो अगर हम इसका आंसर देखेंगे तो बच्चों 25 का आंसर हमारा ए जाएगा। तो आज इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के साथ में हम ओवर करते हैं बच्चों। मैंने कोशिश की है आज ज्यादा इंफॉर्मेशन देने की, ज्यादा आपको, अ, फैक्ट्स बताने की क्वेश्चंस के साथ में, और इसी को हम आगे भी जारी रखेंगे। तो चलिए बच्चों कल मिलते हैं अर्ली इन द मॉर्निंग 8:15 फॉर द vocabulary एंड 7 ओ क्लॉक इन द इवनिंग फॉर दिस, uh, literature. And basically we are working on Wordsworth, और वर्ड्सवर्थ कंप्लीट होने वाला है, फिर हम नेक्स्ट, uh, राइटर पे स्विच करेंगे। ऑलराइट बच्चों, सो हैव अ नाइस डे, थैंक यू सो मच। ओके ठीक है, थैंक यू शिवा। इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बच्चों इसको लाइक भी करें। लाइक करना बहुत जरूरी है क्योंकि आप मुझे लाइक करोगे, मैं आपको लाइक करूंगा, तो हम लाइक करते करते आगे बढ़ेंगे। Bye bye, हैव अ नाइस टाइम।